Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan का आजादी मार्च इस्लामाबाद के करीब पहुंचता जा रहा है। इसके साथ ही इस बात की आशंका भी जताई जाने लगी है कि सत्ता संघर्ष में एक दूसरे को किनारे लगाने की चल रही होड़ से लोकतंत्र ही किनारे ना लग जाए और सत्ता जनता के नुमाइंदों के हाथों से निकलकर फिर से सेना के हाथों में जाती दिखाई दे रही है। Imran Khan आजादी मार्च पर निकले हैं। आजादी Pakistan की शहबाज शरीफ से मांगी जा रही है। इमरान के आजादी मार्च में जनता की अच्छी खासी भीड़ भी दिख रही है। पहले से ही गंभीर आर्थिक संकट का सामना कर रहे Pakistan के लिए इमरान का ये मार्च संकट को और गहरा कर सकता है, जिसके बाद आशंका इस बात की जताई जा रही है कि कहीं सेना ही सत्ता अपने हाथों में ना ले ले। Pakistani media house the Friday Times ने दावा किया है कि कभी भी Pakistan में ऐसे हालात बन सकते हैं कि सेना सत्ता अपने हाथ में ले सकती है। Pakistan में मार्शल लॉ लागू किया जा सकता है। Pakistan में फैली आर्थिक उथल-पुथल के चलते महंगाई आसमान छू रही है। लोगों को बुनियादी सुविधाएं भी नहीं मिल पा रही हैं और ऊपर से प्रकृति भी Pakistan की परीक्षा ले रही है। Imran Khan भले ही सत्ता से बाहर हैं, लेकिन उनकी लोकप्रियता में कोई कमी नहीं आई है। हाल ही में Pakistan असेंबली की आठ सीटों पर हुए उपचुनावों में उनकी पार्टी पीटीआई ने छह सीटों पर जीत हासिल की थी और इसी उत्साह में अब वो शहबाज शरीफ की सरकार के साथ ही सेना से भी टकराने को तैयार दिख रहे हैं। इमरान ने शहबाज पर तीखा निशाना साधते हुए कहा कि शहबाज शरीफ सेना के जनरलों की बूट पॉलिश करने वाला है और मैं उससे बात नहीं करता हूं। शहबाज शरीफ गाड़ी की डिग्गी में छिपकर सेना प्रमुख से मिलने जाता था ताकि कोई देख ना ले। मैं अयूब खान डेडी नहीं कहता हूं कि जैसा जुल्फिकार अली भुट्टो कहते थे। मैं नवाज शरीफ नहीं हूं जिसने जनरल जिलानी के घर को बनाया था। Imran Khan का ये सख्त बयान शहबाज शरीफ के उस खुलासे के बाद आया है जिसमें उन्होंने दावा किया था कि Imran Khan ने नए आर्मी चीफ की नियुक्ति को लेकर उनसे बात करनी चाहिए थी। दरअसल Pakistan में जिस तरह से राजनीतिक स्थिति खराब हो रही है, उसका असर देश की अर्थव्यवस्था पर भी नजर आ रहा है। अगर हालात इसी तरह से खराब होते रहे तो जनता ही सड़कों पर आ जाएगी। ऐसे में स्थिति को संभालने के लिए सेना को सत्ता संभालनी पड़ सकती है और संकेत ये मिल रहे हैं कि Pakistan में मार्शल लॉ लगाकर सेना सत्ता संभाल सकती है। db live ki report.